नमस्कार प्रिय साथियों, मैं आपका अपना R.S. Kumawat और आपके लिए लेके आया हूँ जो Reet एग्ज़ाम हुआ है, जो Reet का पेपर हुआ था 2017 में, आज हम उसी पर चर्चा कर रहे हैं कि किस तरह के प्रश्न आते हैं और किस तरह से अपने को उन्हें हल करना होता है। तो जो उसमें से जो जीके के अपने पास 60 प्रश्न आते हैं, एक बड़ा मैटर है, उस पर ही हम बात करेंगे आज। तो देखिए, जो यहाँ पर पहला प्रश्न आया था वो था कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित हम भारत के लोगों लोग से क्या तात्पर्य है। ये देखिए प्रिय साथियों, आप प्रश्न देखिए पहले, ये जो ये प्रश्न है ये ये पूछना चाहता है अपने से कि जो भारतीय संविधान है उसमें जो प्रस्तावना शुरू होती है वहाँ पर हम भारत के लोग लिखा है तो उसका आशय क्या होगा। तो इसका आंसर ये इस प्रकार देना है। आप भी अपना पहले राइट आंसर सोचिए, फिर आपको मैं आप, अपना सही उत्तर बताऊंगा। इन ये जानना है कि जो इसका पहला आंसर हो गया वो हो गया कि संप्रभुता भारत के मुख्य न्यायाधीश में निहित है, या जो संप्रभुता है वो भारत के लोगों में निहित है, या फिर संप्रभुता भारत के राजनीतिक दलों राजनीतिक दलों में निहित है, या फिर संप्रभुता लोकसभा के अध्यक्ष में निहित है। कि जो हम भारत के लोग हैं इस लाइन का क्या आशय है। तो देखिए प्रिय साथियों, जो भारत की संप्रभुता है वो भारत की जनता में निहित है। ये इसका राइट आंसर हो गया जो दो नंबर का था। जो बी ऑप्शन है कि जो भारतीय संप्रभुता है वो भारत की जनता में निहित है। अब इस तरह देखिए, अगर ऑप्शन में जनता शब्द ना हो तो कि सभी शक्तियां किसे प्राप्त है और उसमें जनता शब्द ना हो तो अपने को संविधान उत्तर चुनना होता है प्रिय साथियों। अब इसी तरह अपना नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि दूसरा प्रश्न उसमें क्या था। दूसरा प्रश्न था कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता को समाप्त किया गया था। तो जो अस्पृश्यता को किस अनुच्छेद के अंदर समाप्त किया गया है ये अपने को उत्तर बताना है। तो देखिए, जो अनुच्छेद 16 है, अनुच्छेद 17 है, अनुच्छेद 18 है, अनुच्छेद 19 है, तो इसमें से आप पहले राइट आंसर चुनिए कि कौन सा था, फिर एक एक पर हम बात करेंगे किस प्रकार सही उत्तर आया। जो देखिए, जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अनुच्छेद जो 17 है वो इसका राइट आंसर है, क्योंकि अनुच्छेद 17 के अंदर एक ट्रिक के माध्यम से भी मैं अपने यूट्यूब चैनल पर पहले बता चुका हूं कि बीबेलो अस्पृश्यता का अंत, यानी कि इसमें तो लोक नियोजन है और अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता का अंत है। जो अनुच्छेद 18 है उसमें उपाधियों का अंत है और अनुच्छेद 19 के अंतर्गत अपने को नौ पर, सॉरी छह प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है।
अब देखिए इसी के साथ अपना नेक्स्ट क्वेश्चन कि आगे प्रश्न है कि अपना जो तीसरा प्रश्न है कि भारत के संविधान के किस भाग को मूल कर्तव्यों में सन्निहित किया गया है। जो भारतीय संविधान के 22 भाग हैं उनमें से किस भाग में कि मूल कर्तव्यों का क्या है कि उल्लेख किया गया। प्रश्न यह था। तो ऑप्शन एक अपने को दिया गया था पाँच, ऑप्शन दो दिया गया था कि दो, ऑप्शन तीन दिया गया था कि चार ए और ऑप्शन चार दिया गया था चार सॉरी छः। तो दे, देखिए प्रिय साथियों, उन्होंने कहने का मतलब है कि जो भारतीय संविधान है उसके किस भाग में मूल कर्तव्यों का उल्लेख है। तो जो इसका राइट आंसर हो, होगा वो होगा सी, यानी यानी कि चार क, या इसको हिंदी में लिखा आएगा तो चार क है और ये इंग्लिश में लिखा है, रोमन में लिखा है तो चार ए हो गया प्रिय साथियों। तो साथ ही जो भाग दो है, चार है, अकेला चार आता है तो भी आप याद रखिए उनमें ओनली नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है। ये आपको प्रश्न ऑप्शन के हिसाब से करना होता है। अगर यहाँ पर ऑप्शन में एक ऑप्शन चार होता और एक चार ए होता तो आंसर है जो चार ए सही होता। अगर ऐसा नहीं होकर यहाँ पर ओनली ऑप्शन चार दिया होता और ये अपने को ए नहीं दिया होता तो भी अपने को राइट आंसर ये चुनना था। वो आप अपने ऑप्शन के हिसाब से थोड़ा देख लेना। देखिए इसके बाद में अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है उन्होंने। अगला प्रश्न दिए कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 संबंधित है। उन्होंने कहा है कि जो मूल ये जो 25 हैं ये किससे संबंधित है, पहले तो अपने को ये पता होना चाहिए। ये क्या है साथियों, मूल अधिकारों से संबंधित है। तो ये कहना चाहता है कि 25 में क्या वर्णित है, तो 25 में ऑप्शन ए हो गया अंतःकरण की स्वतंत्रता तथा किसी धर्म के पालन, अभ्यास और प्रचार की स्वतंत्रता। दूसरा हो गया वंश, मूल, जाति, भाषा या इनमें से किसी भी आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाए, शिक्षा का अधिकार, अल्पसंख्यक का अधिकार। अगर आपको मूल अधिकार आसानी से याद है तो बहुत दूर दूर के ऑप्शन आए हैं इस आंसर में, और इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि अंतःकरण की स्वतंत्रता है। अनुच्छेद 25 हमें किसी भी धर्म का पालन करने और उसके प्रचार प्रसार करने की पूरी स्वतंत्रता देता है। इसके बाद में देखते हैं अपना नेक्स्ट प्रश्न क्या दिया है कि निम्न में से सामाजिक न्याय से संबंधित संवैधानिक प्रावधान नहीं है। इन्होंने ये कहा था कि निम्न में से सामाजिक न्याय के लिए संवैधानिक प्रावधान नहीं है, मतलब कि ऊंच नीच का जो सामाजिक भाव है वो कहाँ पर समाप्त हो गया है, यानी कि वो संवैधानिक नहीं है, यानी कि उसे लगाना अभी तक बाध्यता नहीं है। ये किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो सॉरी किस अनुच्छेद में कहा गया नहीं है कि कौन सा प्रावधान सही नहीं है, यानी कि संवैधानिक नहीं है, संविधान में अभी तक वो चीज़ वर्णित नहीं है। तो ऑप्शन एक हो गया अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति हेतु सरकारी नौकरियों में आरक्षण, ये तो आप सभी को पता है कि आरक्षण आज के टाइम में है। विधायिका की अनुसूचित जाति एवं जनजाति हेतु आरक्षण, यानी सरकार में भी एससी और एसटी की सीटें आज भी फिक्स है। और देखिए समान कार्य हेतु समान वेतन ये अभी तक पूर्ण रूप से लागू नहीं है। और बाल श्रम का निषेध ये अपने अनुच्छेद 24 में वर्णित ही है। इस प्रकार जो साथियों इसका राइट आंसर हुआ वो ऑप्शन तीन माना गया था, यानी समान कार्य के लिए समान वेतन। इसी के बाद में अपना देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न कि लोकसभा की कार्रवाई के संचालन के लिए आवश्यक गणपूर्ति क्या है। प्रिय साथियों, पहले तो अपने को ये पता होना चाहिए कि गणपूर्ति मतलब कि प्रश्न कहना क्या चाहता है। प्रश्न का कहने का आशय ये है कि जैसे कि साथियों गणपूर्ति एक कोरम लिखा जाता है। मान लो कि किसी कक्षा या किसी समूह में सौ व्यक्ति हैं तो उनमें से कितना भाग आए तब उसको माना जाए कि सभी उपस्थित हो गए हैं या ये संचालन आज का मान्य किया जाता है। तो यानी कि ये कह रहे हैं कि कुल सदस्यों का एक बटा चार भाग आए उस दिन, या फिर कुल सदस्यों का दो बटा तीन भाग मौजूद होना चाहिए, या फिर कुल सदस्य संख्या का एक बटा तीन होना चाहिए, या फिर कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस होना चाहिए। तो फिर ये साथियों जो इसका राइट आंसर होगा ना वो ऑप्शन नंबर चार होगा, यानी कुल सदस्य संख्या के एक बटा जो दस भाग है वो आना चाहिए। यानी कि एक उदाहरण के तौर पर आप ये समझ सकते हो कि अगर किसी भी समूह में सौ व्यक्ति हैं तो उनमें से दस आए तो ही वो कार्रवाई मानी जाएगी, अन्यथा वो नहीं मानी जाएगी। इस तरह से ये गणपूर्ति कोरम एक बटा दस होता है और लगभग ऑप्शनों का यही आंसर निकल के आता है एक बटा दस गणपूर्ति कोरम में। आप ये याद भी रख सकते हो ऐसे थोड़ा, अगर जिस टाइम आपको याद नहीं आता तो आप ये लगा सकते हैं। देखिए अपना नेक्स्ट प्रश्न क्या कहा है कि भारत के संविधान में कौन से अनुच्छेद में एक मंत्री परिषद का प्रावधान है जो राष्ट्रपति के कार्यों के निर्वहन में सहायता प्रदान करेगा। तो इसी के साथ आपको बता दूं कि जो ये जिन्हें प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद के आपको अगर अनुच्छेद याद है तो ये प्रश्न एकदम आपको आसानी से याद हो जाएगा। तो अनुच्छेद चौहत्तर, अनुच्छेद 78, अनुच्छेद 79 और अनुच्छेद 80, इनमें आपको से बताना है। तो जो इसका राइट आंसर माना जाएगा कि जो मंत्री परिषद का प्रभाव है, बहुत ही दूर दूर के ऑप्शन है। अगर चौहत्तर और पचहत्तर दिया होता तो अपने को कंफ्यूजिंग होती, लेकिन यहाँ पर तो बहुत दूर दूर के ऑप्शन है, इसलिए जो इनका प्रावधान है वो चौहत्तर पचहत्तर में ही ज़्यादा है, तो इसका राइट आंसर चौहत्तर हो गया साथियों। अब इसी के साथ अपना नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं।
अब अपना अगला प्रश्न है कि राज्य चुनाव आयुक्त को कौन नियुक्त करता है, कि राज्य में जो चुनाव आयुक्त है उसको नियुक्त कौन कर सकता है। तो जो ऐसे प्रश्न है ये बेहद ही सिंपल तरीके के प्रश्न है और ये सरल प्रश्न कि बहुत सरल प्रश्न मानता हूँ मैं इसको। देखिए कि अपने को अगर ये पता होना कि भारत का संवैधानिक प्रमुख कौन है, कर्ता धर्ता कौन है, तो आप लगभग इस क्वेश्चन को बड़े आराम से कर दोगे। ऐसे प्रश्नों को पढ़ने की जरूरत नहीं होती, पहले ही उत्तर आ जाता है। तो देखिए इसका जो इसमें है कि भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त, और दूसरा क्वेश्चन है कि दूसरा सॉरी आंसर दिया है इन्होंने भारत के राष्ट्रपति, और तीसरा दिया है संबंधित राज्य का राज्यपाल, और चौथा है राज्य की विधानसभा। तो इसका एकदम सिंपल आंसर होगा वो होगा भारत का राष्ट्रपति द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है। इसे अगला प्रश्न देखते हैं कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो ये क्या है कि भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके बारे में ये अपने को सब प्रश्न पूछे जाएंगे और उनके बारे में ये अपने पास चार लाइनें लिखी हुई हैं, इनमें से अपने को ये बताना है कि इनमें से कौन सी लाइन सही नहीं है। पहली, पहली लाइन पढ़ते हैं अपने कि संविधान की व्याख्या से संबंधित किसी भी मामले पर राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकता है। तो ये एकदम सही है ये लाइन कि अनुच्छेद 143 के तहत भी राष्ट्र, राष्ट्रपति किसी भी बात पर जो सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकता है। परामर्श देना या ना देना ये सर्वोच्च न्यायालय पर निर्भर करता है और उसको मानना या ना मानना राष्ट्रपति पर निर्भर करता है। तो इसलिए जाहिर सी बात है कि ये ऑप्शन नंबर एक सही हुआ। ऑप्शन नंबर दो देखते हैं अब कि राष्ट्रपति द्वारा मांगे जाने पर सर्वोच्च न्यायालय उन्हें परामर्श देने हेतु बाध्य है। अब मैंने यही बात अभी आपको बता दी है पहली लाइन में, ऑप्शन अपना दो बाद में पढ़ा है, तो इसलिए ये तथ्य गलत हो गया यहीं पर कि सर्वोच्च न्यायालय परामर्श देने हेतु बाध्य नहीं है, बल्कि यहाँ पर लिखा है कि बाध्य है। ऑप्शन नंबर तीन पढ़ते हैं, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए परामर्श हेतु मानने को बाध्य नहीं है, ये भी मैंने आपको बता चुका हूँ। सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श के अनुसार सरकार प्रस्तावित विधेयक में आवश्यक संशोधन कर सकती है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है, वो उसकी बात मान भी सकती है। तो इसलिए जो इसका राइट आंसर हुआ प्रिय साथियों वो ऑप्शन नंबर दो हुआ, यानी राष्ट्रपति द्वारा मांगे जाने पर जो परामर्श मांगता है वो सर्व, सर्वोच्च न्यायालय देने के लिए बाध्य नहीं है।
इससे नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के निर्वाचन मंडल में शामिल हैं, यानी कि प्रश्न कहने का आशय ये हुआ कि जो राष्ट्रपति के चुनाव होते हैं, जो राष्ट्रपति चुनाव का निर्वाचन मंडल है, उनमें से कौन-कौन शामिल हैं। तो देखिए ऑप्शन नंबर एक हो गया केवल लोकसभा के निर्वाचित सदस्य। यहाँ तक तो सही है कि लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, लेकिन ये कथन बिल्कुल सही नहीं है कि केवल लोकसभा के अन्य भी इसमें शामिल होते हैं, तो ये ऑप्शन अपना गलत हो गया। लोकसभा के सभी सदस्य ये भी इसमें शामिल नहीं है, क्योंकि लोकसभा के सभी सदस्य नहीं हो सकते, क्योंकि जो लोकसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं वो ही इनमें होते हैं। और क्या कहा है कि भारत की संसद तथा राज्यों की विधानसभाओं के केवल निर्वाचित सदस्य, तो इसमें कहा है कि भारत की संसद और केवल विधानसभाओं के, राज्यों की विधानसभाओं के केवल निर्वाचित सदस्य, यहाँ तक सही है, लेकिन अपने अगर नेक्स्ट उत्तर पढ़ते हैं तो भारत की संसद तथा राज्य की विधानसभाओं और दिल्ली व पांडुचेरी के संघ शासित प्रदेशों केवल निर्वाचित सदस्य, ये उत्तर ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुआ, ये बात ज़्यादा सही है, क्योंकि यहाँ पर जो ऊपर है ऑप्शन नंबर सी है, इसमें केंद्र शासित प्रदेशों का जिक्र नहीं है, बल्कि भारतीय संविधान में दिल्ली और पांडुचेरी से भी जो विधानसभाएं स्थित है इनमें से तीन तथा दिल्ली से तीन तथा पांडुचेरी से एक एक ये संसद में सदस्य आते हैं, तो इसलिए ये भी इनमें से शामिल होंगे। तो इसका जो राइट आंसर होगा साथियों वो होगा ऑप्शन नंबर डी। इससे आगे का प्रश्न हम देखते हैं। इसमें कहा गया कि एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है, यानी एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है। तो इसमें समझाने वाली कोई बात नहीं है प्रिय साथियों, जो इसका राइट आंसर होगा वो बी होगा, यानी कि यांगटीसी, यानी कि यांगटीजी भी किसको इसी को कह देते हैं, ये इसका राइट आंसर हो गया। साथियों अगर आप इसी तरह से हर पेपर का हल चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए तथा साथ ही इसे अन्य दोस्तों को भी आप शेयर कीजिए। आपको हर दिन इसी तरह के यहाँ पर टेस्ट मिलते हैं जो किसी न किसी एग्ज़ाम से संबंधित हैं और उन्हें पूरे डिटेल से यहाँ पर क्लियर भी करवाया जाता है। तो इसी के साथ देखते हैं अपना नेक्स्ट प्रश्न कि किलिमंजारो पर्वत किस देश में स्थित है। तो ये तो अब रटने वाली बातें होगी कि किलिमंजारो किस किस देश में स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर माना गया था वो ए माना गया था, यानी कि वो तंजानिया में स्थित है। अब इसके बाद में हम देखते हैं अपना नेक्स्ट प्रश्न कि समताप सीमा का औसत तापमान रहता है कि समताप सीमा का औसत तापमान क्या रहता है, तो तिरालीस डिग्री रहता है या सौ डिग्री रहता है या माइनस पचास डिग्री रहता है या जीरो डिग्री सेल्सियस रहता है। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि समताप, समताप यानी बराबर, बराबर उसी के हिसाब से इसका जो ऑप्शन राइट आंसर हुआ था वो डी हुआ था, यानी कि जीरो डिग्री सेल्सियस, ये इसका राइट आंसर माना गया था। अब देखिए कि अपना नेक्स्ट प्रश्न है कि बेसाल्ट सेल का उदाहरण है, यानी कि बेसाल्ट सेल का एक उदाहरण कौन सा है, तो उपपातालीय सेल या पातालीय सेल या बाह्य आग्नेय सेल या कायांतरित सेल। तो जो इसका राइट आंसर हुआ था वो हुआ था प्रिय साथियों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बाह्य आग्नेय सेल। अब देखिए ये प्रश्न बड़ा बेहद ही इम्पोर्टेंट था और इस तरह के प्रश्न जो 105 नंबर में प्रश्न है, इस तरह के प्रश्न बेहद आते रहते हैं और ये लॉजिक बहुत सिंपल तरीके का है। मैं आपको बता दूं थोड़ा, देखिए इन्होंने कहा है कि एक पोषण स्तर दूसरे पोषण स्तर तक ऊर्जा का प्रवाह होता है। तो ऑप्शन एक था इसमें पंद्रह, ऑप्शन दो था पाँच, ऑप्शन तीन था दस, ऑप्शन चार था बीस। अब देखिए मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, आप सही तरीके से समझ जाएंगे। माना कि आप एक सेब खाते हैं, अगर जितनी जितनी भी कैलोरी या ऊर्जा उस सेब सेब में स्थित है ना, अगर आप उसे खाओगे ना तो वो आपको दस परसेंट मिलेगी, बाकी वातावरण में चली जाएगी। यानी किसी भी चीज़ का हम उपभोग करते हैं, कोई भी चीज़ हम खाते हैं तो उसका जो हमें स्रोत प्राप्त होता है ना, उसमें जो ऊर्जा का स्रोत प्राप्त होता है वो हमें मात्र दस परसेंट प्राप्त होता है। ये आप एक नॉर्मल याद रखने वाली बात है। तो इसका आंसर सी हुआ था। अब देखते हैं आगे, मेगस्थनीज किसका राजदूत था? ये इंडियन हिस्ट्री का प्रश्न है जो बार बार मतलब मेगस्थनीज किसका राजदूत था, ये ये प्रश्न ऐसे पूछ लिए जाते हैं कि चंद्रगुप्त से संबंधित जो जो भी प्रश्न हैं वो भी पूछ लिए जाते हैं। और या बिंदुसार, समुद्रगुप्त, इनको अगर आप पढ़ रहे हो तो थोड़ा सा अच्छे तरीके से ज़रूर पढ़ लें। तो जो मेगस्थनीज किसका राजदूत था, मतलब वो किसका राजदूत भेजा हुआ था भारत में, तो जो मेगस्थनीज था वो सेल्यूकस का भेजा हुआ था राजदूत था प्रिय साथियों, इसलिए इसका option number D right answer हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सात देखिए कि ये देखो दोनों मतलब उन्हीं में से आ गया कि कौन चंद्रगुप्त द्वितीय की राज्यसभा में एक नवरत्न नहीं था। इन्होंने पूछा है कि कि कौन एक चंद्रगुप्त की राज्यसभा में एक नवरत्न नहीं था, यानी कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय था उसकी उसकी राज्यसभा में यानी कि नौ रव नवरत्न थे, जिस प्रकार अकबर के नौ रत्न रखे गए थे उसी से पहले तो हमारे चंद्रगुप्त ने भी अपने दरबार में नौ रत्न रखे थे। उसमें एक था वररुचि, एक था ब्राह्मीर, एक था धन्वंतरी। अब यहाँ पर सीधा सीधा ये फंडा अपने को प्रश्न क्लियर हो रहा है कि देखिए बाकी सब अपनों ने नाम सुना है, लेकिन आपको इतना तो जरूर याद होगा कि जो फाह्यान था वो विदेशी यात्री था, ठीक है। तो यहाँ फाह्यान था वो विदेश से आया हुआ था, बाहर से आया हुआ था, तो इसलिए जो ये डी आंसर होगा वो डी आंसर इसका राइट आंसर होगा, यानी फाह्यान नवरत्नों में शामिल नहीं था। आप इस प्रकार से भी आंसर कर सकते हैं। अब ये अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो भी आप अगर चारों ऑप्शन देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि ये जो फाह्यान है ये विदेशी है। अब देखिए ये जो प्रश्न आया था, नेक्स्ट प्रश्न अपना है, ये बहुत से लोगों का गलत हुआ था। गलत होने का मतलब ये नहीं था कि उनको आता नहीं था, बल्कि गलत होने का एक कारण ये था कि उन्होंने सही तरीके से इसको पढ़ा नहीं। कि महाराणा प्रताप के हाथी का क्या नाम था। लोगों के दिमाग में हाथी की जगह वह हाथी नहीं है, देखते ही चेतक, देखते ही चेतक, यानी कि सबसे ज़्यादा हमने क्या सुना है कि महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था, तो महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था। लेकिन मैं आपसे बार-बार ये कह रहा हूँ कि वो परीक्षा का टाइम बेहद इंपॉर्टेंट होता है और उस समय डिप्रेशन भी होता है, इसलिए आप पूरा प्रश्न जरूर पढ़िएगा। इसको जिसने भी पूरा प्रश्न पढ़ा है कि महाराणा प्रताप के हाथी का क्या नाम था, और उसके बाद में अगर किसी ने चार ऑप्शन पढ़े हैं तो अपना प्रश्न सही हो सकता है, वरना ऐसे प्रश्न गलत होने की बहुत ज़्यादा क्या है कि संभावना रहती है। तो ऑप्शन एक हो गया राम प्रसाद, ऑप्शन दो हो गया चेतक, ऑप्शन तीन हो गया मर्दाना और ऑप्शन चार हो गया वीर प्रसाद। तो जो महाराणा प्रताप के हाथी का नाम था, जो उनके हाथी का नाम था वो तो था राम प्रसाद, जो ऑप्शन नंबर एक में लिखा है। और जो चेतक था वो उनके घोड़े का नाम था, और जो मर्दाना हाथी था वो अकबर और मान सिंह की सेना में शामिल हाथी था, और वीर प्रसाद जो था इसका बाद में नाम रखा गया था राम प्रसाद का। तो इसलिए जो भी मतलब महाराणा प्रताप के जो हाथी था, महाराणा प्रताप के साथ जो भी महाराणा प्रताप के पास जो हाथी था उसका नाम राम प्रसाद था और चेतक उनके घोड़े का नाम था। तो बहुत ही ये एक अच्छी कहानी है, इसको आप पढ़ना। महाराणा प्रताप से जुड़े हुए हर एग्जाम में प्रश्न आने लगे हैं आजकल, इतना ट्रेंड चल रहा है इनका, इनकी वीरता से लोग या नौजवान इतने प्रभावित हैं कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा ही पढ़ते हैं, और आरपीएससी में भी इस लेवल के बहुत से प्रश्न पूछे जाने जाने लगे हैं। मैं आपको बता दूं कि महाराणा प्रताप से संबंधित हर एग्जाम में एक न एक प्रश्न आता है। अभी जो अपनी Reet होने वाली है, बीस में हो जाए या इक्कीस में हो जाए, गारंटी की बात है, इसमें भी एक महाराणा प्रताप या मेवाड़ से संबंधित प्रश्न आएगा। इसलिए आप महाराणा प्रताप को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा।
इसके बाद में देखते हैं अपना नेक्स्ट प्रश्न कि सामाजिक सुधार गोविंद गुरु का जन्म हुआ था। ये पूछना चाहते हैं कि जो समाज सुधारक गुरु गोविंद गिरी थे उनका जन्म कौन से परिवार में हुआ था, यानी वो किस परिवार से संबंधित थे। तो इस तरह के प्रश्न जो अपने को नॉर्मल देखते हैं, अब अब आप ये देख लेना कि ये गोविंद गुरु का पूछ लिया तो इसके बाद में ये जस्ट अब जो आने वाला एग्जाम है उसमें मोतीलाल तेजावत का पूछ सकते हैं, भोगीलाल पांड्या का पूछ सकते हैं। इस तरीके से उनके परिवारों से संबंधित भी प्रश्न आ सकते हैं। तो देखिए इनका ऑप्शन एक है पंडित परिवार में यानी कि ब्राह्मण परिवार में, दूसरा है किसान परिवार में, तीसरा है बंजारा परिवार में और चौथा है जमींदारा परिवार में। साथियों जो गोविंद गुरु थे उनका जन्म हुआ था वो एक बंजारा परिवार में हुआ था और इन्होंने समाज सुधार के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे कार्य किए। इसके बाद में अपना देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न कि चेतावनी रा चुंगठिया किसने लिखे। जो ये जो चेतावनी रा चुंगठिया नाम की जो कविता है, ये रचना है, ये किसके द्वारा लिखी गई, ये अपने को कहा गया है। तो जो इसके राइट आंसर है वो आप सोच लीजिएगा। मैं आपको ऑप्शन बता रहा हूँ कि प्रताप सिंह बारठ, जोरावर सिंह बारठ, राव गोपाल सिंह और केसरी सिंह बारठ। प्रिय साथियों एक तो बात यहाँ से क्लियर होगी कि जो इसने लिखा है वो बारठ परिवार से के अंदर से लिखा गया है। तो जो इस इन्होंने लिखी थी, जो चेतावनी रा चुंगठिया लिखी थी, ये मेवाड़ के राजा फतेह सिंह को देने के लिए लिखा था और गोपाल सिंह द्वारा इन इसको अजमेर के सरेरा स्टेशन पर उनको दे दिया गया था फतेह सिंह को। जो अब लिखी किसने है, ऑप्शन अपने को ये दिया गया है। घुमा फिरा के किसी भी तरीके से प्रश्न आ सकता है, यानी एक चौथा चेतावनी रा जो चुंगठिया है इसको आप हर तरीके से क्लियर कर लीजिएगा आने वाले समय के लिए। यानी कि ये इंपॉर्टेंट है कि कितने शॉर्टों में लिखी है, किसने लिखी है, किसके लिए लिखी थी, क्यों लिखी थी और फतेह सिंह तक पहुंचाने के लिए किस व्यक्ति का योगदान था। इस तरह के सभी प्रश्न, जो भी प्रश्न आ जाता है उससे आप अन्य डिटेल भी जरूर पढ़ लिया करें। जिसे इससे पहले हम गोविंद गुरु के बारे में पढ़ा था तो उनके बारे में सब कुछ पढ़ लेना चाहिए कि उन्होंने गिरी संप्रदाय की शिक्षा कहाँ ली थी, उनका जन्म कब हुआ था, किस परिवार में हुआ था, इस तरीके के कौन कौन सी पाठशालाएँ आए, कौन कौन से कार्यक्रम चलाए गए, भगत पंथ की स्थापना, इस तरीके के आप सभी प्रश्न पढ़ लीजिएगा, क्योंकि जो भी प्रश्न एक बार आ जा, आ जाता है उससे जुड़े हुए प्रश्न अन्य इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। तो अब इसी प्रश्न की बात करें तो इसका जो राइट आंसर है वो डी होगा, यानी केसरी सिंह बारठ द्वारा ये कविता लिखी गई थी।
प्रिय साथियों, वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैंने अभी तक आपको बीस ही प्रश्न हल कराए हैं। इसके जो आगे के बीस प्रश्न हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और अभी तक अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इससे जुड़ी हुई आप हर प्रकार की वीडियो हमसे प्राप्त कर सके। और अभी देखिए बीस प्रश्नों में मात्र अपनों ने पच्चीस मिनट के अंदर अंदर बहुत अच्छी तरीके से इन्होंने अपने अपनों ने इसे हल कर लिया है। तो आप इसी प्रकार हमारे साथ जुड़े रहें तथा आप हमारे YouTube channel R S learning point को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मैं आपके लिए हर दिन इसी प्रकार के टेस्ट लेके आता हूं और आप इन, इनके मैं आपको मानेंगे आरपीएससी द्वारा राइट आंसर भी बताता हूं। जय हिंद, जय भारत।